IPL 2022 के शुरुआती मैचों के दौरान भले ही केकेआर के दिग्गज बल्लेबाज आंद्रे रसेल का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा, लेकिन अब आंद्रे रसेल एक के बाद एक तूफानी पारी खेल रहे हैं। हालाँकि केकेआर की टीम फ़िलहाल प्लेऑफ की दौड़ से बाहर होने की कगार पर खड़ी है। आखिरी मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ आंद्रे रसेल के तूफानी बल्लेबाजी के दम पर केकेआर की जीत के साथ अभी अंतिम चार में जाने की उम्मीदें बनी हुई हैं। दरअसल मौजूदा आईपीएल में सनराइजर्स हैदराबाद को सबसे बेहतरीन गेंदबाजी वाली टीम माना जा रहा है। भारत समेत दुनिया भर के तमाम क्रिकेट विशेषज्ञ भी मान रहे थे कि सनराइजर्स हैदराबाद की मज़बूत गेंदबाजी के सामने केकेआर के बल्लेबाजों की एक नहीं चलेगी। हालाँकि शुरुआती ओवरों के दौरान सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ़ से तेज गेंदबाज उमरान मलिक ने एक के बाद एक तीन दिग्गज बल्लेबाजों को आउट कर केकेआर के खेमे में कोहराम मचा दिया। कप्तान श्रेयस अय्यर के साथ साथ नीतीश राणा और अजिंक्य रहाणे जैसे टॉप ऑर्डर बल्लेबाज उमरान मलिक की धारदार गेंदबाजी के सामने घुटने टेक दिए। मात्र तिरासी रन के स्कोर तक वेंकटेश अय्यर, नीतीश राणा, अजिंक्य रहाणे और कप्तान श्रेयस अय्यर जैसे चार दिग्गज बल्लेबाजों के आउट होने के बाद केकेआर की जीत मुश्किल लग रही थी। लेकिन इसके बाद केकेआर की तरफ़ से मैदान पर आया आंद्रे रसेल का तूफ़ान। एक के बाद एक आंद्रे रसेल के गगन चुंबी छक्के देखकर सनराइजर्स हैदराबाद के गेंदबाज थर थर काँप रहे थे। खास तौर पर पारी के आखिरी ओवर में स्पिन गेंदबाज वाशिंगटन सुंदर की गेंद पर आंद्रे रसेल ने जिस अंदाज में ताबड़तोड़ तीन छक्के जड़े, उसे देखकर आईपीएल 2022 में दूसरी टीमों के गेंदबाज भी मान रहे हैं कि अब आंद्रे रसेल के तूफ़ान को रोक पाना किसी भी गेंदबाज के लिए आसान नहीं होगा। अभी तक खेले कुल तेरह मैचों में छह जीत के साथ फ़िलहाल केकेआर की टीम पॉइंट्स टेबल में सातवें नंबर पर है। आपको बता दें कि केकेआर को प्लेऑफ में जाने के लिए काफ़ी कुछ निर्भर रहेगा दूसरी टीमों के प्रदर्शन पर। Gujarat Titans, Lucknow Super Giants और राजस्थान रॉयल्स की टीमें अपने आने वाले दोनों मैच हार जाती हैं तो केकेआर के लिए प्लेऑफ के दरवाजे खुल सकते हैं।